हलो दोस्तों मेरा नाम है अंकीत और तिलक लगा के स्वागत करता हूँ आपका मेकेनिकल गुरू यूटुब चैनल पर आज है संडे और जैसा कि आप लोग जानते हैं हर संडे में लिक्या तो आपके लिए जॉब अपडेट इंजीनियर्स के लिए डिप्लोमा वालों के लि भाई लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा शेयर कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ और मेकेनिकल गुरू यूटुब चैनल को भी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किया बैल आइकन को प्रेस नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजे मोटिवेशन मिलती है और मैं ऐसी अच्छा-च्छा कंटेंट आप लगातर बना के देते रह पाता हूं आज की पहली अप्डेट आ रही है और अपने अप्लिकेशन स्टेक कर सकते हैं और इसकी मदद से न्टीफिक का एक्जाम का है कॉमन सेंस से हमको आईडिया पता चल जा रहा है RRB-CEN2-2019 पैरामेडिकल स्टाफ का जब आप अफिशल नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो उसमें टेंटिटिव डेट जून दी गई थी CBT-1 की लेकिन होने वाले सेकेंड वीक ऑफ जुलाई में याली कि थोड़ा डेले हुआ है तो RRB-NTPC का एक्जाम कब तक होने का हैं इसके बारे में अगर हम common sense के थुरू बात करें तो RRB NTPC का exam कभी होगा जब यह paramedical और RRB JEE का exam खतम हो जाएगा RRB JEE का भी पूरा CBT1 खतम नहीं हुआ है जैसे कि आप लोग जानते है जिनका exam reschedule हुआ है उनकी date अभी तक हमें बताई नहीं गई है और जैसा कि आप लोग जानते है RRB NTPC में बहुत सारे application आये करीबन एक कड़ो कि आजपस application RRB NTPC में गए है तो उनकी scrutiny करने में भी railway को time लगेगा पहले आयेगा application status के link जहां पर आप जाकि अपना application status चेक कर पाएंगे उसके एक महीने के बाद 20 दिन के बाद CBT1 RRB NTPC का शुरू होगा आप अगर official notification RRB NTPC के देखेंगे तो उसमें CBT1 की tentative date September तक दी गई है लेकिन जैसा मैंने बताया RRB JEE का exam अभी खतम नहीं हो है एक करोड से ज़्यादा application गए है RRB NTPC के लिए और scrutiny करने में भी इसको time लगेगा paramedical और official notification आ चुका है तो RRB NTPC का CBT1 tentative start हो सकता है अगस्त से अगस्त से start हो सकता है और ये exam चलने वाला है एक देर महीने दो महीने तक भी चल सकता है क्योंकि बहुत सारे application यहाँ पर आये है आपको क्या लगता है कब होने वाला NTPC का exam जरूर बताएगा मुझे नीचे comments में अगली update आरी gate exam की तरफ से gate 2020 की website live हो चुकी और gate 2020 conduct करवा रहा है IIT दिल्ली में आपको बता दू 1992, 1998, 2004 और 2012 में IIT दिल्ली ने gate का exam conduct कराया तो आप यह previous year paper डाउनलोड करके थोड़ा pattern और questions कैसे देते है IIT दिल्ली आप थोड़ा समझ सकते हैं बस idea ले सकते हैं अगर आप prepare कर रहे है gate 2020 के लिए तो आपको आज से अभी से इसी वक्त से आपकी preparation चालू करनी पड़ेगी अगले साल फरवरी में इसका exam होने का है form open होगा जैसे ही notification आएगा हरे चीज हरे चीज में आपको update कर दूँगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आप interested है क्या आप gate 2020 देने वाले हैं जरूर बताइए का मुझे नीचे comments में अब ये update हाजी UPSC की तरफ से UPSC ने yearly calendar अपना launch कर दिया engineering services का notification कब आने वाले हमें पता है 25.9.2019 को engineering services का notification आने वाले है pre होने वाले 5.1.2020 को इसके लावा civil services, forest services, CAPF, NDA, NACDS इन सबकी भी dates हमें बता दी गई हैं तो अगर आप engineering services देख रहें, engineering services निकालना है इस बार तो जरूर आज से ही पढ़ाई अपनी शुरू कर दीजिए one of the toughest technical exam है ये इंडिया का gate तो है, gate के पहले होने वाला engineering services तो तयारी आपको तगड़े से करना है इतने जल्दी मैं आपको बता दिया हूँ तो अभी आपके पास पूरा time में notification आएगा उसके बाद exam होगा, आप आज सही अपनी तियारी शुरू कर सकते हैं gate के तरफ focus है तो gate शुरू कीजिए, ESE के तरफ focus है तो ESE शुरू कीजिए या फिर SSC JE की तरफ focus है तो आप उसकी तियारी शुरू कर दीजिए लिंक मैं आपको नीचे description पर इस calendar का दे दे रहा हूँ आगे इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं उससे पहले मैं important बात बता देता हूँ इस रोग का जो notification जो आप title में इस रोग देख रहोंगे इसकी जो job निकली हुई है या diploma वालों के लिए diploma electrical के लिए vacancy कम है इसके अलावा जो भी मैं आगे इस वीडियो में job बताने वाला ओ गेट के exam के थुरू निकला हुआ है पिछले हफते में पिछले हफते में मैं ज्यादा job update क्यों नहीं बना है उसका कारेन यहीं कि भाई job निकलेगी तब मैं आपको job update बना के दूँगा मतलब पिछले हफते में कोई भी ऐसी job नहीं निकली हुई जिसके लिए mechanical वाले apply कर सके और कोई exam दे सके और फिरून का selection हो समझ रहे हो ना private company में कुछ निकला है लेकिन भाई कोई मतलब नहीं उसका form भर के क्योंकि कोई reply आपको आने वाला नहीं है जैसे ही कुछ interesting निकलेगा सबसे पहले आपको update mechanical गुरी YouTube चैनल पर ही पता चलने वाली है आगे जो इस वीडियो में update बताने वाले वालो गेट के थ्रूज recruitment निकला हुआ है वह बताने वालो इस दिप्लोमा एलेक्ट्रिकल वालो का update बताने वालो इसके अलावा हर कोई इस वीडियो को छोड़ के जा सकता है बोलना मेरे क बिल्कुल अच्छा नहीं लगता लेकिन भाई क्या करें जो सच बात है वही मेरे मुह से हमेशा निकलती है जाने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा शेयर कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ और जैसे ही mechanical वालों के लिए और दूसरी ब्रांच के लिए भी अगली अपडेट आ रही चिन्नई मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की तरफ से गेट के साथ जुड़ा है आपको पहले पीजी कराया जाएगा पीजी के बाद आप असिस्टें मैनेजर बन जाएंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पीजी डिप्लोमा कराया जाएगा मेट् पर मन्त मिल जाएगा और कोर्स कम्प्रीट होने के बाद असिस्टें मैनेजर बनेंगे 40,000 रूपीज पर मन्त आपको मिलेगा फॉर्म बनने के भीज़ 500 और 100 रूपीज सकी गई 100 रूपीज SCST वालों के लिए है फॉर्म स्टार्ट हो रहा है तीस पांच 2019 से और चलने वा चलने वाले 47,219 तक, Chemical की 6 वैकेंसी है, Mechanical की 9 है, Electrical की 3 है, Instrumentation की 4 है, 4 है, Civil की 3 है, 3 है, ITCS की एक वैकेंसी है, LAP सुपरवाईजर की 10 वैकेंसी है, LAP सुपरवाईजर के लिए Chemistry MSC वाले एप्लाय कर सकते है, बागी के लिए B, B, VTEC, BSE 60% के सद पास आट बिल्कुल एक्र कर सकते है सेलेक्शन होता है तो स्टार्टिंग सिस्टी थाउजन रूपेस पर मन्थ से मिले गई इज लिमिट अठाइस सा रखी गई है सेलेक्शन गेट के स्कोर के बेसिस पर फिर जीडी होगा फिर पी आई आपका होने का है फॉर्म बने की फीज सौरू पर रखी गई या सेस्ट के लिए कोई भी फीज नहीं है अगर आप इंट्रेस्टेर जरू चेक कर लिजेगा लिंक में आपको नीचे दिस्क्रिप्शन पर दे दे रहा है आज की आखरी अपडेट आदी इस रोग की तरफ से टेक्निकल असिस्टेंट 2019 को उफिशन नोटिफिकेशन आ चुक से सलेरी आप इस स्टार्टिंग एज लिमिट 35-35 एस रखी गई है ऐस ऑन 27-6 2019 फॉर्म स्टार्ट हो रहा है साथ 6 2019 से चलने वाले 27-6 2019 तक फॉर्म बने की पीश सौरूप है वुमेन SCST के लिए कोई भी फीस नहीं है रिटन 48-2 2019 दिल्ली में होने का है तो अगर आप इंट दोस्तों के साथ और मेकेनिकल गुरू यूटूब चैनल को भी तरह आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लो क्योंकि मैं आपके लिए रोज अच्छे अच्छी वीडियो लेकर आता रहता हूँ बहुत जल्दें लोग मिलेंगे भाई लोग जै जावान Jackie-san